प्रिय दर्शकों नमस्कार। आइए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र का डिजिटल परिवर्तन में तेजी से प्रगति। निर्देशक प्रभारी द्वारा एसएपी प्लेटफॉर्म पर अत्याधुनिक आपूर्तिकर्ता संबंध प्रबंधन मॉड्यूल का अनावरण। SAIL RSP में महिला स्वास्थ्य और स्वच्छता पर जागरूकता कार्यक्रम आयोजित। और SAIL RSP में राष्ट्रव्यापी राष्ट्रीय खेल दिवस सप्ताह के उपलक्ष्य में रिले रेस का आयोजन। अब समाचार विस्तार से। अपने आपूर्तिकर्ता संबंधों को आधुनिक बनाने और बढ़ाने की दिशा में एक बड़ी छलांग लगाते हुए SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र ने उत्सुकता से परीक्षित आपूर्तिकर्ता संबंध प्रबंधन प्रणाली के तीसरे चरण को शुरू कर दिया है। 26 अगस्त 2023 को मंथन सम्मेलन कक्ष में आयोजित एक समारोह में राउरकेला इस्पात संयंत्र और बोकारो स्टील प्लांट के निर्देशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने एसएपी प्लेटफॉर्म पर चरण तीन वेब आधारित आपूर्तिकर्ता संबंध प्रबंधन सात को गो लाइव कर लॉन्च किया। इस अवसर पर कार्यपालक निर्देशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के सतपति, कार्यपालक निर्देशक सामग्री प्रबंधन श्री सोमनाथ त्रिपाठी, कार्यपालक निर्देशक खान श्री आलोक वर्मा, कार्यपालक निर्देशक वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया और मुख्य महाप्रबंधक प्रभारी C O C C D U N E एवं कार्यकारी कार्यपालक निर्देशक वर्क्स श्री आई राजन और RSP के अन्य वरिष्ठ अधिकारी और मेसर्स एसएपी लिमिटेड के प्रतिनिधि उपस्थित थे। विशेष रूप से यह प्रणाली आपूर्तिकर्ताओं को अभूतपूर्व वास्तविक समय प्रदान करने के लिए डिजाइन किए गए अभिनव मॉड्यूल का एक सेट है, जिसके तहत प्रणाली के अंतर्गत उत्पन्न किया गए महत्वपूर्ण दस्तावेजों तक जल्द से जल्द आसानी से पहुंचा जा सकता है। इस अवसर पर C N I T, E R P, contract sale works, township, contract sale, वित्त और सामग्री प्रबंधन से S R M core team के सदस्य भी उपस्थित थे। इस अवसर पर बोलते हुए निर्देशक प्रभारी ने परियोजना को समय पर पूरा करने के लिए पूरी टीम को बधाई दी और उनके प्रयासों को सराहा। उन्होंने कहा कि स्मार्ट परियोजना विशिष्ट आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए पर्याप्त स्मार्ट होनी चाहिए, जिसे आसानी से मापा, प्राप्त किया जा सके और समयबद्ध किया जा सके। वेब आधारित प्रणाली के सबसे बड़े लाभ के बारे में बोलते हुए श्री भौमिक ने कहा कि ये अधिक पारदर्शिता और 24 घंटे चौबीस इंटू सेवन की उपलब्धता कराएगा, जिससे समय, अंतराल और लागत में कमी आएगी।
प्रारंभ में कार्यपालक निदेशक सामग्री प्रबंधन श्री सोमनाथ त्रिपाठी ने अपने स्वागत भाषण में अब तक हासिल किए गए विभिन्न मील के पत्थर और आगे की योजना के बारे में विस्तार से बताया। उन्होंने टेक्नो कार्यात्मक पहलुओं और जीईएम के साथ एसआरएम के एकीकरण पर भी विचार विमर्श किया और पूरी खरीद प्रक्रिया में नई वेब आधारित प्रणाली के महत्व और लाभों पर प्रकाश डाला। विशेषतः सामग्री प्रबंधन, contract sale works, township contract sale, वित्त और कंप्यूटर और सूचना प्रौद्योगिकी विभागों में उन्नत तकनीकी समाधान को सफलतापूर्वक लागू करने में मेसर्स एसएपी के सलाहकारों के साथ मिलकर काम किया है। यह पारदर्शिता आपूर्तिकर्ताओं को सूचित निर्णय लेने और आवश्यक होने पर सक्रिय प्रयास करने का अधिकार देती है, जिससे अंततः आपूर्ति श्रृंखला की दक्षता में सुधार हो सके। कार्यक्रम के दौरान प्रबंधक एम एम क्रय श्री विपिन नारायण द्वारा आपूर्तिकर्ता संबंध प्रबंधन चरण तीन पर एक संक्षिप्त प्रस्तुति दी गई। सहायक महाप्रबंधक सामग्री प्रबंधन क्रय सुश्री शिखा जैन ने कार्यक्रम का संचालन किया, जबकि महाप्रबंधक प्रभारी सीएनआईटी श्री ए के मंडल ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र के ओएचएस सेंटर में 25 अगस्त को महिला स्वास्थ्य और स्वच्छता पर एक जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया था। कार्यक्रम की मुख्य वक्ता अतिरिक्त सीएमओ एमएनएचएस डॉक्टर प्रतिभा षड़ंगी थी। इस अवसर पर उप सीएमओ डॉक्टर सुरेंद्र कुमार, अन्य डॉक्टर, कर्मचारी और ओएचएससी के स्टाफ उपस्थित थे। कार्यक्रम में संयंत्र के विभिन्न इकाइयों के अधिकारियों सहित कुल 40 महिला कर्मचारियों ने भाग लिया। इस अवसर पर बोलते हुए डॉक्टर षड़ंगी ने कामकाजी महिलाओं द्वारा बनाए निभाई जाने वाली विभिन्न भूमिकाओं के संदर्भ में महिलाओं के स्वास्थ्य के महत्व पर प्रकाश डाला। उनकी प्रस्तुति में मासिक धर्म, स्वास्थ्य और स्वच्छता, गर्भावस्था के दौरान पोषण, स्तनपान और रजोनिवृत्ति और रजोनिवृत्ति के बाद देखभाल जैसे विषय शामिल थे। उन्होंने सभी से फलदायी और सार्थक जीवन जीने के लिए बेहतर स्वास्थ्य और कल्याण के लिए सक्रिय कदम उठाने का आग्रह किया। तकनीकी सत्र के बाद खुली चर्चा हुई, जिसमें प्रतिभागियों ने शंकाओं को दूर करने और समाधान खोजने में उत्साहपूर्वक भाग लिया। डॉक्टर सुरेंद्र कुमार ने प्रतिभागियों का स्वागत किया और ओएचएससी गतिविधियों पर प्रकाश डाला, जबकि व्यक्तिगत स्वच्छता तकनीशियन ओएचएससी श्री के सी प्रधान ने कार्यक्रम का संचालन किया।
SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र में 27 अगस्त को इस्पात स्टेडियम में युवा मामले और खेल मंत्रालय के निर्देशानुसार देश भर में मनाए जाने वाले राष्ट्रीय खेल दिवस सप्ताह के उपलक्ष्य में एक रिले दौड़ का आयोजन किया गया। मुख्य महाप्रबंधक नगर प्रशासन एवं सीएसआर श्री पी के स्वाई मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित होकर प्रतियोगिता के विजेताओं को पुरस्कार प्रदान किए। फिट इंडिया के प्रति उनकी एकजुटता, अपनी एकजुटता जताने के लिए कई प्रतिष्ठित खेल हस्तियों भी, हस्तियां भी इस अवसर पर उपस्थित थी। इस कार्यक्रम में लगभग पैंसठ नवनियुक्त कार्मिकों ने भाग लिया। पुरुष वर्ग में नौ टीमें, मिश्रित वर्ग में छह और महिला वर्ग में तीन टीमों ने भाग लिया। दौड़ में नियमानुसार चार चार व्यक्तियों की टीमें थीं। प्रारंभ में महाप्रबंधक पीएच क्रीड़ा एवं एयरपोर्ट श्री आर के वर्मा ने स्वागत भाषण दिया, जबकि सहायक प्रबंधक क्रीड़ा श्री रघु पाठी ने औपचारिक धन्यवाद ज्ञापित किया और कार्यक्रम का संचालन किया। गौरतलब है कि इस वर्ष युवा मामलों एवं क्रीड़ा मंत्रालय और फिट इंडिया मिशन का उद्देश्य फिट इंडिया अभियान को स्कूलों, कॉलेजों, मंत्रालयों, सरकारी और निजी संगठनों तक ले पहुंचना है, ताकि हर साल 29 अगस्त 2023 को आयोजित किए जाने वाले राष्ट्रीय खेल दिवस के उपलक्ष्य में सप्ताह भर मनाए जा रहे उत्सव में उत्साहपूर्ण भागीदारी सुनिश्चित की जा सके। कार्यक्रम का मूल्य उद्देश्य खेल के प्रभावशाली शक्ति के माध्यम से समाज में सकारात्मकता और सद्भाव पैदा करना है। इस वर्ष के उत्सव का विषय वस्तु समावेशी और तंदुरुस्त समाज के लिए खेल एक योग्य समर्थक है। आज के हिंदी समाचारों में बस इतना ही। नमस्कार।